हलो अभीवन नमस्ते प्रनाम मैं हूँ कंचन मनी रितनम स्वागत है। आप सभी लोगों का मेरे यूटूब चैनल मुजश्व करियर कार्मी में। फिरिस ये वीडियो में आप सभी लोगों को थाइंक्यू से स्टार्ट करना चाहूंगे। क्योंकि यह पॉसिबल हो पाया है यह खुशी मेरे जो जहरे की जहलक रही है वो सिर्फ और सिर्फ आप लोगों की वजह से हो पाया है जैसे कि आपने टाइटल और थम्निल पे देखी लिया है यह हमारा चैनल म्यूजिक केरियर अकेडमी 10,000 सब्सक्राइबर कंप्लीट कर च जानते हैं कि इस चैनल पर आप सभी के ही कोश्चन का आंसर मिलता है कोई भी प्रॉब्लम होती है मैं इसको सॉल्व करती हूँ तो इस वजह से चैनल आपका भी है तो यह सेलिब्रेशन हम सभी लोग मिलकर करें तो बहुत जाद अच्छा रहे तो यह सेलिब्रेशन बिना आप सभी लोगों के अधूरा है तो मैं आप सभी लोगों के साथ ही सेलिब्रेट करना चाहूंगे और मुझे बहुत खुशी हो रही है आप लोगों को यह बताते हुए कि हमारा चैनल तेनके कंप्लीट कर चुका है और इसकी वजह सिर्फ और सिर्फ आप लोगों का प्या दूसरा यह कि जो हमारा कंटेंट है वह आप सभी लोगों के प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा है दूसरा यह कि आप हमारे कंटेंट से सीख रहे हैं और आपकी म्यूजिक और भी ज्यादा स्ट्रॉग हो रही है तो यह बहुत अच्छा है हम सभी लोगों के लिए यह चैनल और भी लोगों तक पहुचे और और लोगों का भी श्यूर्वाद से आज यह फॉसिबल हो पाया है मैं करती हूं आप सभी लोगों से कि इसी तरीके से और और आश्रिवाद बनाय रही है और इस चैनल को और भी बढ़ा बनाइए क्योंकि इस चैनल से बहुत सारे लोगों का भला होने वाला है और जितने लोग यहां से सीख रहा है उनका तो हो ही रहा है बहुत सारे कॉमेंट्स आते हैं जिसमें यह बताया जाता है कि मैम आपकी इस वीडियो से मेरी यह प्रॉब्लम सॉल्व हो गई मैं मेरा यह कोश्चन है आप प्लीज बता दीजे तो मैं कोश् कॉमेंट्स मैं आप लोगों के साथ पढ़ूंगी और उसका आंसर करूंगी आप सभी लोग उसमें से एक हो सकते हैं जिनका कॉमेंट्स मैं पढ़ने वाली हूं और आपको आंसर देने वाली हूं तो बने रही है वीडियो के लास्ट तक बने रहीएगा क्योंकि यह जो मै के कोश्चन पर आधारित हो हो सकता है आपका ही कोमेंट हो जो मैं पढ़ने वाली हूं वीडियो में बने रहे हैं और पहले से लिब्रेट कर लेते हैं फिर आपके कोश्चन का आंसर देते हैं सब्सक्राइब कर रहे हैं यह सभी लोग थे हमारे साथ जो सेलिब्रेट कर रहे थे और बहुत अच्छी तरीके से बहुत मस्ती हुई बहुत सारा सेलिब्रेशन हुआ यह पॉसिबल तभी हो पाया क्योंकि आप हमारे साथ हैं यह बने रही है और अपना प्यार और आशरवाद बनाया रही है इस चैनल को और भी ज्यादा ग्रोथ देने के लिए प्लीज आप सपोर्ट करिए लाइक शेयर औरयो कमेंट करते रही हैं इसी तरीके से प्यार बनाये रहे हैं तो आईए मैं कॉमेंट पड़ती हूँ, पहला कॉमेंट यह है, APS12 करके उन्होंने कहा है, स्री गुरुदेव के स्री चरड़ोबे कोड़ी कोड़ी अभिवादन, सादर प्रडाम, आत्मी बंदन, आपकी जय हो गुरुदेव, आपकी इस फेलिंग का, इस भाव का मैं बहुत संबान करती हूँ, मेरा भी आपको बहुत बहुत प्रडाम, आईए आप दूसरे कॉमेंट पे चलते हैं, दूसरा कॉमेंट है, कि मैंने एक वीडियो बनाया है, उस वीडियो का नाम है स्वरग्यान क्या है, स्वरग्यान कैसे होता है, उस पे एक कॉमेंट आया है, रेनुका जी का, उन्होंने लिखा है कि, माम थाइंक्यू सो मच, आपने सच कहा, मसीन बनकर नहीं मेडिटेट्यू होकर, क्वालिटी रियास करना है, अब मैं यही करूंगी, गुरू मा, तो मैं आप से पहले यह करूंगी, कि प्लीज मुझे गुरू मा मत बोलिए, क्योंकि मेरी शादी भी नहीं हुई है, तो मैं मा अभी तो नहीं हूँ, तो आप मुझे सिस्टर बोल सकती हैं, गुरू बोल सकती हैं, और माम कह सकती हैं, बट प्लीज अभी मामत बोलिए क्योंकि बहुत ही ओल लगता है मेरी यह जितनी भी नहीं है कि मैं मा कहला हूँ बट हाँ आपकी जो फेलिंग है मुझे को समझ सकते हूँ कि आप किस वे में बोली होंगी जब आप किसी को अच्छी तरीके से उस गुरू के पद्वी पे रखते है न तो फीमेल होते है तो उनको गुरू मा ही बोलते हैं तो आपके भाव का अभिवादन है लेकिन मैं आपसे यह रिक्वेस्ट करते हूं कि अभी गुरु मा मत बोली कि अभी गुरु मा लायक नहीं हूं मैं तो फैंकिश सो मक्च आप मसीन बनकर मत करिए मैं हमेशा अपने वीडियो में बोलती हूं कि मसीन बनकर कभी भी म्यूजिक नहीं करना है Meditative हो करके यानि कि आपको ध्यान लगा के करना है Music अगर Music में आगे बढ़ना है तो हर चीज को समझते हुए करना है ऐसे यूं रट्टा नहीं मारना है ठीक है तो इनके comments पढ़ करके अगर आपको भी लग रहा होगा कि ऐसा मैंने क्या बताया है तो जा करके स्वार ग्यान ये वाला वीडियो अगर आप देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगा आपकी इस वीडियो में मुझे वो पुराने फिल्मों के गाने भी समझ आने लगे जो पहले कभी नहीं आते थे मैं सोचता था ये कैसे गाने है इतने सालों बाद आपकी इस वीडियो से सब पता लगा वो क्या गाने थे आपको इस तरीके से समझ आया और बहुत-बहुत स्वागत है आपका मेरे इस यूटूब चैनल पर और इसी तरीके साब वीडियो देखते रहे हैं अपने ग्यान को बढ़ाते रहे है सो बात करते हैं अगले कमेंट की, अगला कमेंट है जैनी का और कमेंट में लिखा है उन्होंने कि और कुछ लोगों को बहुत जल्दी सुरों का ग्यान हो जाता है मैंने सप्टेमबर से म्यूजिक सीखना यूटूब से शुरू किया और अब अक्टूबर एंड आ गया है और लगवग मुझे सोरो का ग्यान हो चुका है जैमसी है इन्होंने कोमेंट जो किया है वो इस बात पर किया है कि मैंने कहा है कि जो स्वर होते हैं किसी किसी को बहुत जल्दी आ जाते हैं किसी किसी को स्वर ग्यान बहुत साल लग जाते हैं तब जाके आता है तब उसी बात पर इन्होंने कहा है कि और कुछ लोगों को तो बहुत जल है उत्तर पठेल का है उन्होंने लिखा है थांक्यू गुरुजी वेरी नाइस वीडियो उडिसा सुन्दर गड़ के छोटे से गाउं से प्रणाम आपको भी मेरा साधर प्रणाम आपका स्वागत है हमारे चैनल पर इसी तरीके से आप वीडियो देखते रहें और सीखते रह रहा है विहात वनसीट्वेंटी करके इनका यूजर नेम है इनकी जो आइडिया नेम तो हमें नहीं पता इन्होंने कमेंट किया है हार्वोनियम में कॉट्पर वीडियो बनाईए गुरूजी बिल्कुल आपका यह जो कॉमेंट है आपका जो कोश्चन है इस पर मैं वीडि बता रहा है कि अगर आपका कॉंसेप्ट क्लियर हो जाता है तो आप हार्वोनियम पे भी एज डिस लगा सकते हैं तो शायद नहीं समझा रहा होगा चलिए कोई बात नहीं मैं हार्मोनियम पे भी एक वीडियो बना दूँगी किसी भी गाने में कॉट कैसे लगा है अगला क राम मानदी जी का उन्होंने लिखा है नमस्कार मैं बहुत बहुत बढ़्या बताया आपने मैं आपकी हर वीडियो देखता हूँ मैं भी कीबोर्ट मैं जम्मू कश्मीर से देख रहा हूं आपकी वीडियो थाइंक्यो सो मट से ज्वागत है आपका मेरे योट्योब चैनल पर आप ऐसे ही वीडियो पर प्यार और कमेंट बनाए रखिए और आशिरवाद अपना दीजिए कि यह चैनल आगे भी भरता रहे और इसी तरीके से अच्छी ची वीडियो आप तक पहुंसती रहे उसी वीडियो पर अगला कमेंट है नाइस वीडियो आयम रजक ब्लाँच गुजरात असम से विलकम ब्रजक जी आपका स्वागत है हमारे चैनल पर इसी तरीके से अपना प्यार आशिरवाद मनाए रहे हैं कमेंट करके हमसे जुड़े रहे हैं अगला कमेंट हमारा है जाफर जी का उन्होंने रिखा है हलो डियर माम आयम फ्रॉम पाकिस्तान और व बढ़ता रहेगा तो आईए अगले कमेंट की बात करते हैं अगला कमेंट हमारा है राजेश जी का उन्होंने लिखा है हम गाना नहीं निकाल पाते हैं माम चार-पांच साल से म्यूजिक सीख रहे हैं गाना कैसे निकाले माम प्लीज एक वीडियो बनाए तो राजेश जी म महां पर देखिए सर्च करिए मेरे यूट्यूब चैनल पर जाईएगा खुद से गारा कैसे निकाले इस वाले वीडियो को अगर आप क्लिक करेंगे तो आपके कोश्चन का अंसर उस वीडियो से मिल जाएगा तो थांक्यू सो मच कोमेंट करने के लिए हमारा अगला कोमें कोमेंट है सीवा जी का उन्होंने लिखा है पूर्ने महरास्टा मेज़द वेलकम टू माइचैनल उसके नीचे कोमेंट है हमारा नागेंदर सिंग जी का उन्होंने लिखा है कि सबसे पहले तो मैं आपको एक देवी समझ कर प्रणाम करता हूँ उसके उपरांत मैं एक का तरीका बहुत अच्छा है थोड़ा सा इसमें बहुत ज्यादा डॉट्स लगे हुए तो पढ़ने में प्रॉब्लम नहीं हो रही है फिर भी मैं पढ़ रही हूं आपके सिखाने का तरीका बहुत ही सुन्दर है आपको परमात्मा सुखी रखे यह कृपा कोई वीडियो में कि मेरा ये स्लोगन पढ़ देना ओम एस ओम एस हां ओ अच्छा ओम शांती थांक यू सो मच सेर्ड आपने जो कॉमेंट किया यह आपका यह कॉमेंट पढ़ करके मुझे मुझे बहुत अजीब हो रहा है कि आपकी एज क्या है 72 एर्स है मैं आपकी एज पढ़ कर ही मेरे मन म यह आ रहा है कि सच में आपने सही कहा कि मैं आपकी बेटी के समान हूँ और बहुत-बहुत सुक्रिया आपका कि आपने कॉमेंट किया और अपना आशिरवाद इस तरीके से हमें दिया और आपने लिखा कि आप मुझे देवी लगती है आपने लिखा है सबसे पहलो तो मैं आ चिरवात दिया देखिए मैं कोई देवी तो नहीं हूं और मैं सिर्फ और सिर्फ इनसान हूं कि और देख्याenty के लिए ही वीडियो बनाती हूं मुझे बहुत खोशी मिली और यह कॉमेंट पढ़कर आपको पता है मुझे इतना ज्यादा मोटिवेशन मिल रहा है कि सच में मैं अब नहीं रुकूंगी इसी तरीके से वीडियो बनाऊंगी आप लोगों की सारी प्रॉब्लम सॉल्ब करती ना हो लेकिन मैं आप लिए वीडियो जरूर्व मेरे लाइफ में कितने भी उतल होता रहे कितने ही इसाथ प dönेखने मेरे धीटा था फल्रा ऑले दिन्हाख परिशान थे लेकिन असके बीच एक या दो दिन या इतनी जल्दी मैं आपका अंसर दे पाऊं इसलिए आपके आंसर पे वीडियो बनाती रहती हूं जैसे धेर सारे questions हो जाते हैं तो उसे एक light up में मैं वीडियो बनाती रहती हूं लेकिन आप वेट करते रहा करें जुड़े रहा करिए क्योंकि आपके question का answer आपको मिलेगा इसमें से एक लोग ने हमको comment किया कि ma'am हमने आपसे question की आपने answer नहीं दिया तो मैंने उनको बोला कि वो तब कर रहे थे जब तीन हफ़ते बीद गये और उनके question के answer पर मैंने वीडियो बना कर अप्लोड कर दिया तो मुझसे पूछ रहे हैं कि मैं हमारा question का answer नहीं दिया आपने सब के question का answer देती है हमारे question का answer आपने नहीं दिया तो मैंने उनसे बोला कि आप कहां हैं दो हपते हो गए और आप चार लगवग एक महीने बाद हमें comment कर रहे हैं और मुझे message कर रहे हैं मैं आपने answer ले लिया आप ऐसे कैसे कर सकते हैं बताइए आपके question का answer मैं बोलती हूं ना कि within one week या two week में मैं दे ही दूंगे मैं इतना कोशिश करती हूं इतना regular रहती हूं आप लोगों के लिए तो प्लीज ऐसे इलजाम ना लगाएं क्यूंकि मैं comment पढ़ती हूं तो आपके question का answer जरूर देती हूं यह रहा कुछ comment चो मैंने आप लोगों के तक share किया और बहुत सारे comments हो जाते हैं friends सबको पढ़ना possible नहीं है उसके लिए भी मैंने सोचा है कि एक मैं session करने वाली हूं live session उसमें मैं क्या करूंगी मैं live आया करूंगी आप लोगों को दो team पहले ही inform कर दिया करूंगी हां मैं live आने वाली हूं live आकर के मैं आप लोगों से बात करूंगी और आपके जितनी से आप लोग comment करते हैं literally बताओं मुझे बहुत सुकून मिलता है बहुत खुशी मिलते हैं और हमेसा motivate करते रहते हैं आपके सारे comments आपका अपना चैनल music career academy 10K complete कर चुका है आप लोगों को कैसा feel हो रहा है please comment में जरूर बताइएगा और चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में obviously वह वीडियो जो होगा lesson पर आधारित होगा आपकी question पर आधारित होगा चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए topic के साथ obviously वह topic यह ऐसा celebration topic नहीं होगा क्योंकि वह हमारे जो चैनल पर जो routine बन रहा जो रूटीन बना हुआ है जो जिस subject पर हम वीडियो बनाते हैं उसी subject से related रहेगा आपके question पर भी आधारित हो सकता है वो वीडियो तो इसी तरीके से बने रही है अपना आशिरवात प्यार बनाये रही है नए हो तो चैनल को subscribe कर लिजेगा वैल आइकन से जरूर प्रेस कर दीजेगा और हां share करना नह नए टॉपिक के साथ ततक के लिए take care बाबाई जैहीन वंदे मात्रम राधे राधे